अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैयद फ़हाद Hashmi Photos से। इस video में हम जानेंगे Sony के कैमरा आपके सेल फ़ोन से किस तरह से कनेक्ट होते हैं, कौन सी एप्लीकेशन से कनेक्ट होते हैं और क्या-क्या फीचर्स आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। जिस तरह से आपको अभी ये नज़र आ रहा होगा, ये मेरे सेल फ़ोन पे मेरा Sony का कंप्लीट ऑपरेशन मेरे, मेरे हाथ में है। तो चलते हैं, इसको कनेक्ट करना सीखते हैं और इस video को एंड तक देखना है, चैनल को SUBSCRIBE करना है। जी, ये है सेलफ़ोन और ये है कैमरा। इस कैमरे के फीचर्स मैं इस सेलफ़ोन पर लेकर आना चाहता हूँ ताकि मुझे बार-बार उठ के कैमरे की तरफ ना जाना पड़े। तो इसके लिए मुझे किन चीज़ों की ज़रूरत है? एक अदद सेलफ़ोन जिसके अंदर Imaging Edge की एप्लीकेशन पहले से मौजूद हो, या फिर इसको आप एप्पल या फिर एंड्रॉयड पे जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। फ्री एप्लीकेशन है। ये एप्लीकेशन का इंटरफेस आपके सामने आ चुका है। इसको हम इस तरह से कनेक्ट करेंगे कि हम जाएंगे पहले कैमरा कनेक्शन में। कैमरा कनेक्शन में जाने के बाद रजिस्टर अदर मॉडल्स, जब यहाँ पर ये क्यूआर मांगने लगेगा तो फिर हम सेलफोन को रख देंगे। उसके बाद जी हम उठाएंगे कोई भी Sony का कैमरा जो कि सपोर्टेड है, जैसे ये अभी मेरे पास है zv e10। इस कैमरा को मैंने ऑन किया। ऑन करने के बाद then menu, और मेन्यू के बाद इसके अंदर आप ये ऊपर जो नेटवर्क का आइकन देख रहे हैं, इस आइकन में आपको नज़र आएगा स्मार्टफोन कनेक्ट का ऑप्शन। स्मार्टफोन कनेक्ट में जाने के बाद इसको आपने पहले से ऑन है डिफ़ॉल्ट, कनेक्शन में जाना है। कनेक्शन में जाने के बाद ये आपसे सेटिंग्स पूछ रहा है और उसके बाद इसने ऑटोमेटिकली अपना एक क्यूआर कोड दे दिया। अब करना कुछ इस तरह से है कि दोनों को आपस में लिंक करने के लिए ये क्यूआर कोड दिखा रहा है और ये क्यूआर कोड मांग रहा है। तो करना यह है कि scan QR code, then scan your camera QR code, zv e10 detect कर लिया है। डिटेक्ट करने के बाद ओके, मैं इसको कनेक्ट करना चाहता हूँ। कनेक्टिंग पर है, थोड़ा सा वेट करें, कनेक्ट भी होगा इंशाल्लाह। और जी इसने डिटेक्ट कर लिया, कनेक्शन पे आ गया, कनेक्ट हो चुका है और ये अभी तमाम व्यूज़ आपके यहाँ पर आ जाएंगे। दो ऑप्शंस आपके पास ओपन हो जाते हैं। कैमरा कनेक्ट हो चुका है, क्या आप इंपोर्ट इन कैमरा images करना चाहते हैं या रिमोट कंट्रोल? तो भाई मैं अपने सेलफोन से इस कैमरे को operate करना चाहता हूं, तो रिमोट शूटिंग पे क्लिक करेंगे और ये आपका छोटा सा डीओपी मॉनिटर यहाँ पर तैयार है। अब ये डीओपी मॉनिटर करता क्या है इसको मैं दिखाता हूँ। बहुत सारे फीचर्स हैं। मिसाल के तौर पे ये कप है, इसके साथ मैं कुछ खेलना चाहता हूँ तो इसको मैं थोड़ा सा टैली कर लेता हूँ। ओके, टैली, ठीक है, थोड़ा सा इसको दूर करते हैं। इसमें सारे फीचर्स आपको मिलेंगे, मैं अभी आगे चल के पूरी video में दिखाने लगा हूँ आपको। ओके, अगर आप करना चाहते हैं इसको क्लोज़अप तो ये यहाँ से भी क्लिक करेगा, ठीक है। ये जो कप है इस वक्त स्क्रीन पर नज़र आ रहा है ये। और उसके बाद अगर मैं डी फोकस हुई हुई चीज़ को फोकस करना चाहता हूँ, ये फोकस, ये फोकसिंग तक आपकी जो है आपके सेलफोन से operate कर सकते हैं। ये डिस्प्ले का बटन है, इसको आप दबाएंगे तो बाकी के फीचर्स ओपन हो जाएंगे। उन फीचर्स में तमाम ही फीचर्स जिसमें आपको मिलेंगे, जिसमें सबसे पहले स्क्रीन पे यहाँ रोटेट का ऑप्शन है, तो मैं इसको सीधा कर लेता हूँ ताकि बात समझ में आ जाए। उसके बाद ये वाइड एंड टेली है, यानी कि टेलीफोटो जूम, फुल जूम हो गया और फुल जूम आउट हो गया, ठीक है जी, ये फुल टेली हो गया। यहाँ पर ये दे रहा है आपने मैनुअल फोकस किया, इस फोकस को आप यहाँ से ऑटो फोकस कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से इस फीचर में जाकर तमाम जितने भी इसके अंदर सेंसेस हैं, शूटिंग मोड्स हैं, ये तमाम के तमाम आप यहाँ से operate कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप चाहते हैं फुल मैनुअल मोड, तो जी आपको मैं दिखा देता हूँ, ये मैनुअल मोड एक्टिवेट हो चुका है। मैनुअल मोड एक्टिवेट होने के बाद shutter speed, aperture, exposure, ISO, आपके कौन से पॉइंट पे आपको कैमरे की फोकसिंग को रखना है, ये डीआरओ, इसका ये कंप्लीट ब्रैकेटिंग सिस्टम, इसके ब्रश शूटिंग, टाइम लैप्स, इसकी स्लो मोशन सब यहाँ से operate हो सकते हैं। मैनुअल के अलावा इसका जो इंटेलिजेंट मोड है वो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। उसके बाद ये मेन्यू है, उस मेन्यू में जाने के बाद आपको यहाँ सारे फीचर्स डिपेंड ऑन सेटिंग्स है कि आपने अपने कैमरा को किस मोड पे एक्टिवेट किया, उस हिसाब से ये सारे फीचर्स ऑन या ऑफ हो सकते हैं। यहाँ से आप रिकॉर्ड भी इसको डायरेक्ट कर सकते हैं। ये टैली एंड वाइड आ गया, इसको फुल डिस्प्ले पे लेना है, फुल डिस्प्ले किया आपने और इसको रोटेट कर दिया तो ये आपको पूरा व्यू ऑफ एंगल मिल गया। तो भाई रिकॉर्ड इससे हो रहा है, डिस्प्ले इससे चल रहे हैं, तमाम चीज़ें operate हो रही हैं। सोलो जो लोग काम कर रहे हैं उनके लिए ये फीचर इंतहाई ज़रूरी है और बहुत ही यूज़फुल है। तो आप अपने इसी एक पुश बटन से सारे काम कर सकते हैं। फोकसिंग और डिफोकसिंग भी इसी से हो जाती है। एक जर्नल लेंस मेरे पास लगा हुआ है, तो मैं समझता हूँ ये फीचर बहुत काम का। और जितने भी नए मिररलेस कैमराज आए हैं Sony के, उसकी Imaging Edge एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करें, इसको इस्तेमाल करें। यहाँ तक कि बैटरी लेवल भी आपको यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है, क्या रेशो चल रहा है ये भी शो कर रहा है। तो ये इसका पूरा इंटरफेस था। इसको अगर आप फुल इस्तेमाल करना चाहते हैं तो मैनुअल पे ले आएँ। ये अपर्चर प्योरिटी आपने यहाँ से बढ़ानी है या कम करनी है, यानी कि फुल अपर्चर ओपन करना है, आयरस शटर स्पीड, उसके बाद फिर एक्सपोजर अंडर या ओवर है, आईएसओ, ठीक है, एईएल, तमाम चीज़ें इसके अंदर आपको यहाँ से मिल जाएंगी। तो मैं समझता हूँ ये वीडियो यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है और इतना काफ़ी है एक नॉर्मल ओवरव्यू के लिए। नेक्स्ट वीडियो के लिए आप थोड़ा सा इंतज़ार करें और इंतज़ार करें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस पर कमेंट्स करें कि आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी या नहीं। और ये है ZV-E10 camera now off. अगली वीडियो में इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम।